Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो जैसे कि होली आने वाली है तो होली में मीठा बनना तो बनता है, तो होली स्पेशल आज मैंने rasgule ki recipe लेके आई हुई हूँ। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि हमने रसगुल्ला कैसे बनाया है। सबसे पहले रसगुल्ले के लिए चाशनी बना के रेडी कर लेंगे। तो सबसे पहले आप कोई माप ले लो। तो यहाँ पे मैंने कप का माप लिया है, तो इस कप से मैंने दो कप जो है चीनी डाला हुआ है और दो कप पानी डालेंगे। और क्योंकि चीनी अभी जब घुलेगी तब भी पानी निकलेगा उसमें से, तो इसलिए मैंने दो कप का यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। और यहाँ पे मैं पैकेट मतलब ये एम टी आर का मिक्सर यूज़ कर रही हूँ। आप जैसे मतलब चाहो वैसे बना सकते हो। और ये ईज़िली मार्केट में मिल जाता है, इसलिए मैंने सोचा कि इसकी भी मतलब रेसिपी आपके साथ शेयर करनी तो बनती है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। ये मैंने मिक्सर निकाल लिया और इसको मिक्स कर लेंगे कि मिक्स क्या करना रहता है, ये अच्छे से मिक्स हुआ रहता है। आप चाहो तो इसको हल्के से वार्म पानी से भी गूँथ सकते हो। मैंने हल्का सा गुनगुना, हल्का सा बिल्कुल जो है दूध ले रखा है। दूध से भी आप गूँथ सकते हो। दूध से गूँथने से क्या होता है, टेस्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है। और इसको ना बहुत ज़्यादा गूँथना नहीं है कि बिल्कुल से आटे की तरह खूब इसको गूँथना है, ऐसा कुछ नहीं है। बस इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम, ये देखिए बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करना, इसको ढक कर हम छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। तो जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक हम अपनी चाशनी देख लेते हैं। तो ये देखिए चाशनी में ऊपर से हल्की हल्की सी थोड़ी थोड़ी सी गंदगी, तो इसको हम बाहर निकाल देते हैं स्टेनर से या छन्नी से, किसी चीज़ से। और चीनी वैसे तो अक्सर साफ़ ही आती है, अगर गंदी हो तो आप उसमें नींबू या दूध थोड़ा सा डाल के एक दो स्पून, वो ईज़िली ऊपर आ जाता है, तो आप इसको स्टेन कर सकते हो, आराम से निकाल सकते हो। तो यहाँ पे ये देखिए हमारी चाशनी ऑलमोस्ट बन चुकी है। अभी मैं आपको इसको दिखाती हूँ। इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है कि बिल्कुल से गाढ़ा कर देना है। गाढ़ा होने से क्या होता है कि रसगुल्ले में एब्जॉर्ब नहीं होते हैं। तो यहाँ पे मैं दिखा रही थी, बिल्कुल हल्की सी एक तार की चाशनी हमें चाहिए, ये देखिए। तो यहाँ पे हमारी चाशनी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है और ये देखिए बिल्कुल साफ़ भी हो चुकी है। तो इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए हम इलायची डालेंगे। तो इलायची को मैंने हल्का सा क्रश करके डाला हुआ, आप देख सकते हैं कि इसमें खड़े खड़े से भी है, तो मैंने हल्का सा क्रश करके डाला हुआ है। इसमें इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहो तो इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो। अब इसको हम ढककर छोड़ देंगे। ये मेरा हो चुका है, चाशनी तैयार है। तो अब रसगुल्ले बना लेते हैं। सबसे पहले इसकी रसगुल्लों की गोलियाँ बना के रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, सबसे पहले हाथों को चिकना करेंगे और इसको मसलेंगे, थोड़ा सा मतलब मिक्स कर देंगे एक बार फिर से। आटा बिल्कुल सेट हो चुका है। मैंने चार से पाँच मिनट के लिए आटे को रखा हुआ था। तो अब यहाँ पे छोटी-छोटी लोइयाँ, बिल्कुल छोटी-छोटी, आपको बड़ा साइज़ चाहिए तो आप नींबू का साइज़ भी ले सकते हैं, क्योंकि ये चाशनी में भी जाने के बाद भी मतलब फूलती हैं और।
तलते टाइम भी फूलती हैं। तो ऐसे ही हम छोटी छोटी गोलियाँ जो है सारे रसगुल्ले बना लेंगे और बस इतना ध्यान देना है कि बिल्कुल चिकनी चिकनी हो, इसमें क्रैक्स कहीं पे भी ना हो, वरना तेल में जाने के बाद ये फट जाती हैं। और बहुत ही इजी बन जाता है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होती है। और मार्केट में बहुत ही ब्रांड के जो है ये मिक्सर मिलते हुए मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऐसे ही सारे रसगुल्ले की गोलियाँ देखिए बना के रेडी कर ली हैं। अब चलते हैं यहाँ पे फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैंने लोहे की कढ़ाई यूज़ की हुई है, ये देखिए। रसगुल्ले डालते ही बस इतना गर्म होना चाहिए कि रसगुल्ला डालते ही बस तीन चार सेकंड में रसगुल्ले ऊपर आ जाएँ, नीचे से मतलब वो जले ना, बस इतना ही ध्यान देना है। तो ये देखिए एक बार में जितनी कढ़ाई में आ जाए उतने रसगुल्ले आप ऐड कर दो। तो मेरा कढ़ाई का साइज़ थोड़ा सा बड़ा था तो सारे रसगुल्ले एक बार में ही आ गए। तो ये देखिए बस थोड़े से ही टाइम के बाद ही रसगुल्ले सारे ऊपर आ जाते हैं। ये देखिए ईज़िली अब इसमें आपको मीडियम फ्लेम पे ही इसको पकाना है, नहीं तो ऊपर से रसगुल्ले काले हो जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे और वो चाशनी में जाने के बाद चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाएँगे और उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो ये देखिए, अगर आपको गुलाब जामुन बनाना है तो आप ऐसे ही इसको बाहर निकाल लीजिए और चाशनी में, हल्की गुनगुनी चाशनी में डिप कर दीजिए। लेकिन हम इसको थोड़ा सा और डार्क करेंगे। ये देखिए बिल्कुल ऐसे। तो यहाँ पे ये परफेक्ट है। अब इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए, अब सारे ऐसे बाहर निकाल लेंगे और तुरंत हमको इसको चाशनी में नहीं डालना है। तो चाशनी यहाँ पे हमारी ठंडी हो चुकी है, तो हल्का सा इसको हम गुनगुना करेंगे, बिल्कुल हल्का सा, बहुत ज़्यादा खौलाना नहीं है। तब इसमें हम अपने रसगुल्ले सारे ऐड करेंगे ताकि रसगुल्लों में चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। हल्का सा यहाँ पे गर्म हो गया, ये देखिए। अब सारे रसगुल्लों को इसमें डालकर और ढक कर दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे। दो तीन घंटे बाद आप देखोगे कि इसमें बिल्कुल चाशनी नहीं रहेगी, रसगुल्ले अच्छे से चाशनी को पी लिए रहेंगे। तो चलिए अब इनको ढककर हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। दो घंटे बाद अब लिड हटा के देख लेते हैं कि कैसा, मतलब कितना, ये देखिए <laughs> इसमें रसगुल्लों ने बिल्कुल चाशनी अच्छे से पी लिया है। तो यहाँ पे रसगुल्ले बन के बिल्कुल रेडी हैं। तो अब इसको निकाल लेते हैं किसी बाउल में, खाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल इसमें ना चाशनी बिल्कुल अच्छे से फूल गए हैं ये और ना बिल्कुल फटे नहीं हैं, बहुत ही अच्छे और इजी से बन जाता है। तो आप इसको डेकोरेट करने के लिए अपने फेवरेट ड्राई फ्रूट से किसी भी चीज़ से इसको डेकोरेट कर सकते हो, सजा सकते हो और खाने में भी टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो यहाँ पे ये बिल्कुल रेडी है। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you, thanks for watching, bye bye.